अब सारी कहानी समझाने के बाद में एक बार फटाफट देख लीजिए प्लीज। हाँ हाँ मैं बात कर लेता हूं, रीजन रीजन बताता हूं क्यों, क्योंकि बहुत सारे बच्चे यार ऑनलाइन में क्या है, जो कमजोर दिल का है ना अंदर से, जिस जो अपनी प्रैक्टिस नहीं करना चाहता, जो अपने टीचर्स पे विश्वास नहीं रखता, तो उनका तो भैया इतना बुरा हाल होता है ना, क्योंकि वो भागते इधर छूटते, कभी इधर भागेंगे, कभी उसके पास चले जाएंगे, कभी इसके पास चले जाएंगे, सफिशिएंट। ऐसे अभी भी बच्चे बहुत सारे, मतलब आप मानोगे नहीं, तुम लोग ट्वेल्थ में हो, तुम्हारे ही साथ में पढ़ने वाले बच्चे अभी पूछ रहे हैं कि सर और कौन सी किताब खरीदनी है, ये उनका सवाल है। बेटा सांस लेने का टाइम छोड़ा है मैंने, ईमानदारी से बताना, और छोड़ा है तो बता दे, मैं उस टाइम को और खा जाता हूं। ये जो आज डिब्बी पांच छह लेके आया उसके मेरे हो गया पंद्रह ले आऊंगा अगली बार। तो कुछ लोगों के ज्ञानी विज्ञानी मतलब बच्चे हैं, सर ये सब करने के बाद में तो हम एक कौन सी किताब ले रेफरेंस। किताबें खरीदने के बाद में बेटा टेबल के पहले साइड में रखी जाती है, उनके पन्ने उधेड़ के थोड़ी देर उनमें से खुशबू ली जाती है, दो तीन दिन बाद में वो, वो उस टेबल से उठकर हम उसको कहीं रखते हैं, फिर एक हफ्ते या दो हफ्ते बाद में वो उठ के कहीं ऊपर रख दी जाती है। उसके बाद में सर उस पर धूल जमती है, धूल जमने के बाद में एक साल बाद में कबाड़ी वाला, जब हमारी प्रिपरेशन खत्म हो जाएगी तब हम कबाड़ी वाले को वो बेच देंगे, हम कभी उसको सॉल्व भी नहीं करते। ऐसा करना है तो आप कितनी भी किताबें ले लो, ठीक है, है ना। <laughs> तो कुछ लोग बोल रहे हैं इसे किताब कौन सी सॉल्व करे, भाई लगता है मैंने कमी छोड़ रखी है। आ जाइए फटाफट बताइए आप कौन सी कैटेगरी में हैं जल्दी से। हाँ, स्टूडेंट ए, सर ने डीपीपी सॉल्यूशन नहीं दिए तो आज से मैंने बता दिया, चलो दे रहे हैं, ये वाला पार्ट तो हो गया। Waiting for advance practice session, शायद तभी मेरा एडवांस क्लियर होगा। सर आप अपना सेशन वो पुट करवा दीजिए। सर ही शॉर्ट नोट्स बना के दे दें, ठीक है। सर एक पीवाईक्यू का सेशन अलग से ले लो, ठीक है, जैसे एक बच्चों की डिमांड देखी थी। सर एक सारे पीवाईक्यू इकट्ठा करके उसकी शीट बनाकर एक जगह सर एक पीवाईक्यू का सेशन ले लो। सर होमवर्क कैसे करेंगे, सर हमें आप जितने भी एक्सरसाइज के सवाल हैं वो डिस्कस कर लो, सर आप, आप ही सारा कुछ कर दो। स्टूडेंट ये A, that is more dependent on teacher, सामने वाले टीचर पर बहुत ज्यादा डिपेंडेंट है ना। हाँ, स्पून फीडिंग जिसको चाहते हैं। स्टूडेंट बी थोड़ा समझदार, या फिर आप बोल सकते हो धीरे धीरे समझ आ गई। सर ने क्लास में बहुत सारे क्वेश्चंस करवाए हैं, डिब्बी दिए हैं, चैलेंजर क्वेश्चंस करवाए हैं, सीटीक्यू, पीवाईक्यू सब करवाए हैं, हमें प्रैक्टिस करने को मोटिवेट किया। रोज आकर आपको डिब्बी दे रहा हूं तो कोई एकदम मान लो बैक बेंचर या बिल्कुल ना पढ़ने वाला बच्चा होगा, उसके मन में भी एक बार तो आया होगा ना कि यार ये रोज आठ दस सवाल लेके आता है तो एक बार देख तो लूं ये सवाल है क्या। तो तुम्हें प्रैक्टिस करने को मोटिवेट किया। एडवांस प्रैक्टिस सेशन जब भी आएगा, ये स्टूडेंट बी की कैटेगरी है, एडवांस प्रैक्टिस सेशन जब भी आएगा तब देख लूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। जितना किया है उसी को बार बार रिवाइज करूंगा, जेई मेंस और एडवांस फोड़ दूंगा। हाँ, क्योंकि रिवीजन पे कोई नहीं जाता, उनको नया चाहिए बस, और दे दो, और दे दो, और दे दो, जो करा है बोले सर वो नहीं पता।
आईआईटी जाना है तो करना पड़ेगा, रोज 30-30 मिनट डिटर्मिनेंट के होमवर्क एंड रिवीजन के लिए निकाल लूंगा तो एक वीक में या दो वीक में पूरा कंप्लीट कर दूंगा। एक बच्चा सोच रहा है ये होमवर्क कैसे करूंगा, दूसरे वाले ने planning भी कर ली कि रोज थर्टी मिनट्स निकालने सिर्फ, चाहे वो आप स्कूल से निकालिए, सुबह जल्दी उठिए, मुझे नहीं पता, बट अगर आप ऐसा करोगे तो मैंने यहां पे एक वीक लिखा, आप दो वीक मान लो, बट होमवर्क हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो this is the attitude I believe आपको रखना चाहिए, इससे कुछ नहीं होगा, ठीक है। हाँ, ये कंप्लेनिंग मोड में ही रहते हैं और लास्ट में फिर अब मैं बोलना नहीं चाहता हूं, बुरी लगेगी आपको बात, इनका सिलेक्शन भी नहीं होता। यही वो लोग होते हैं जो इधर उधर चैनल्स पे जाते हैं, ठीक है, कुछ भैयाओं की बात सुनते हैं, भैया आप तो सही बोल रहे हो, है ना, ठीक है, है ना। ये जो लोग होते हैं जो अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, सब चीजें, इनके लिए तो टाइम ही नहीं है भाई ये सब बकवास करने की। कहाँ टाइम है सर, आप टाइम छोड़ कहाँ रहे हो, है ना। तो अगर आप इस कैटेगरी में हो तो प्लीज इसमें शिफ्ट हो जाओ, ज्यादा आसानी रहेगी, क्योंकि आईआईटी में अगर जाना है तो बेटा कलम तो बहुत घिसनी पड़ेगी, चाहे वो मेरे मुंह से सुन ले या तू तेरा कोई फेवरेट पर्सन और कोई है तो उसके मुंह से सुन ले। Now homework for determinants is complete. Exercise one two four four point one, four point two, four point three, जहां मैट्रिक्स लिखा है वो अभी भी नहीं करना है, मैट्रिक्स एक बार कंप्लीट हो जाते हो, ये पूरा का पूरा कंप्लीट, ठीक है, है ना। मैथमेटिकल एक नोट मैं आपको समझा रहा हूं, काफी दिन से समझाता आ रहा हूं, सवाल नहीं सॉल्व होते तो प्लीज अगर कोई क्वेश्चन नहीं सॉल्व हुआ तो उनका भैया स्टार लगाओ और उसके बगल में उसका कारण लिखो। जैसे लास्ट क्लास में जो सवाल था जहां पर टेन थीटा की वैल्यू रूट थ्री और माइनस वन आए, उस पर बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे सर नहीं, नो एसएमजे लिखा, तो determinant is not the reason, इसके बगल में आपको लिखना चाहिए ट्रिग्नोमेट्री इज द रीजन, कि सर आपने ये जो क्वाड्रेंट बनाकर एंगल लिखे थे ये एंगल हमें नहीं समझ में आए, और ये डिपेंड करते हैं ट्रिग्नोमेट्री पे। ट्रिग्नोमेट्री कक्षा ग्यारहवीं में पढ़ी थी, तो कम से कम जब इस सवाल के बगल में ऐसा एक कारण लिखा होगा तो आपको उस कारण को तो पता चलेगा कि इस पे काम करना है। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? तो प्लीज लिखिए, और इतना पढ़ लिया है that doesn't means कि सारे सवाल सॉल्व हो जाएंगे, और प्रैक्टिस कीजिए please. I hope you got my point, yes और नो लिखकर भेजिएगा प्लीज। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया, ठीक है। लास्ट क्लास का कंपनसेशन आपने कर दिया है, ठीक है, आया ना, आपने एक्सटेंशन का वादा किया था, आपने एक्सटेंड करने के लिए मुझे बोला, थैंक यू सो मच, ठीक है, आया ना। हाँ, जाते जाते शायरी हो जाए, स्टोरी तो किसी और दिन सुनाएंगे। हॉरर स्टोरी, अरे भाई हॉरर स्टोरी कुछ नहीं है।
हाँ है ना, हॉरर स्टोरी कुछ नहीं है भाई। हम्म, हाँ जल्दी से एक बार हो जाए फटाफट, वाह वाह। हम्म, ठीक है, हो सकता है तुम लोग इतना सारा काम देख कर देखो, यही ग्रेडिंग प्रोसेस है, यही रास्ता है, इसी पे से चलना पड़ेगा। अब तुम्हें ये आसान लगे तो ठीक, आसान तो है नहीं, मुश्किल लग रहा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है भाई, जाना तो इसी से ही पड़ेगा। कोई दूसरा रूट होता बिना मेहनत वाला तो जरूर आपको बता दिया जाता, ठीक है, क्योंकि शॉर्ट मेथड बताने से टीचर की वाह वाही होती है, नहीं समझे? कोई भी अगर शॉर्ट मेथड बताया भाई इस सवाल को सॉल्व करने का ये एक छोटा तरीका हो रहा है, तो टीचर को ही तुम बोलते हो वाह यार सर आपने कितना बढ़िया मेथड बताया। तो इसीलिए जो जेई के जाने का रास्ता है वो यही रास्ता है, इसका कोई शॉर्ट मेथड नहीं है, ठीक है, है ना। और रात होने वाली है, थोड़ी देर में हो चुकी है, नौ बजने वाले हैं, और जब तुम पूरा काम करते करते रात को साढ़े बारह एक बजे जब कुर्सी तुम्हारी पसीने की वजह से थोड़ी थोड़ी गीली हो जाएगी क्योंकि गर्मियां आ गई हैं, और बाहर जो है तुम देखोगे अपनी खिड़की से तो एकदम सन्नाटा छाया हुआ होगा, ठीक है। तुम्हारे मन में एक दुविधा चल रही होगी कि अब मैं आगे पढ़ूं कि सो जाऊं, कौन देख रहा है यार, समझ में आया कि नहीं समझ में आया? तो उस टाइम पे ये कुछ लाइनें हैं, याद कर लीजिएगा प्लीज, वाह वाह हो जाए। ये रात हमसे बड़ा प्यार करती है, ये रात हमसे बड़ा प्यार करती है, औरों को सुलाकर हमसे अकेले में बात करती है, ठीक है। सिनेरियो मैंने तुम्हें पूरा समझा दिया है कि ये लाइनें तुम्हें कब याद करनी है। ये रात हमसे बड़ा प्यार करती है, औरों को सुलाकर हमसे अकेले में बात करती है, कहती है कि ये जो चद्दर ताने सो रहे हैं इनसे मत घबराना, ये जो चद्दर ताने सो रहे हैं इनसे मत घबराना, जब बन जाओ कुछ तो इसी रात में इसी कुर्सी पर बैठकर खूब देर तक मुस्कुराना। समझ में आया? तो वो जो रात है वो भैया आपको इंडिकेट कर रही है कि ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। जो लोग सो गए हैं उन पे मत फोकस करो, तुम अपनी मेहनत करो, और जिस दिन आईआईटी का रिजल्ट आएगा इसी रात को बैठकर अलग से आराम से बालकनी में जाकर, खिड़की के पास जाकर आराम से एंजॉय करेंगे कि भाई साहब क्या जोरदार मेहनत की थी। ठीक है, चलिए, thank you so much, bye bye.